नमस्कार दोस्तों, क्लास एट्ट महारा स्टेट बोर्ड मैथेमेटिक्स चाप्टर नमबर फोर, अल्टीटुड्स एंड मेडियास आफ ट्रेंगल तो फर्स्ट पॉइंट है, अल्टीटुड्स आफ ट्रेंगल तो यह पॉइंट जोइन करने से, मतलब शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरूद है कि चैनल को सबस्क्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें और बेल आइकों जो है वो प्रेस करें अभी देखे, अल्टीटुड आफ ओ ट्रेंगल यह वीडियो में ने मरठी में बनाय हुआ है लेकिन हिंदी में भी बराना जरूरी है उतना ही तो altitude of a triangle देखिए क्या होता है कि triangle में किसी भी vertex से किसी भी एक vertex तो triangle में क्या क्या होता है देखिए तीन vertex होते हैं यह vertex point यहां का जो point है और यह तीन vertex तीन sides होते हैं और तीन angles होते हैं angle A, angle B, angle C तो किसी भी vertex से opposite side को इस vertex की जो opposite side है उसे हम अगर perpendicular ड्रा करें तो इसे हम कहते हैं altitude तो यह altitude हमें ड्रा करने है तो उसके लिए अगर हमने अगर triangle ऐसा draw किया है तो set square की उसे हम altitude ड्रा कर सकते हैं देखिए अभी यह set square है और यह निचे की जो line है वो हमने इस line से set square के line से match करी हुए और यह जो vertex है यहां का इस line पर आना चाहिए तो अगर हम यहां से perpendicular ड्रा करें तो यह होगा इस line को perpendicular दूसरी भी method हैं जो कि compass box हम लेने वाले हैं तो यह shortly मैंने बता दिया कि कैसे altitude of a triangle होती है तो उसके बाद हम medium क्या होती है वो देखेंगे फिर उनका construction जो है वो compass box है और जो measurement है अक्चुर लेकर हम करेंगे next point है median of a triangle अब triangle में तीनों जो side होते हैं उनके midpoint अगर opposite vertex से मिला दिये जाए अभी समझो BC का midpoint BC side की opposite vertex है इन दोनों को अगर हम join करें तो इसे हम कहेंगे median of a triangle अब देखें B, यहाँ पर D, BD और C, D यह दो parts equal parts हो जाएंगे अगर यह median है तो तो यह होता है median तो median draw करने के लिए हमें BC का perpendicular west sector draw कर के midpoint हमें find करना होता है फिर यह दोनों हमें join करना होता है कुछ जो point है वो हमें मालूम होने चाहे altitude की बारे में देखिए अगर acute angle triangle है और उसमें हम तीनो side को altitude हम draw करता है तीनो vertex से तो यह तीनो vertex से जो altitude draw करेंगे वो concurrent होंगे और जो point of concurrence होगा triangle के interior part में होगा अगर right angle triangle में हम इस vertex से इस side को perpendicular draw करें तो यह altitude होगी और इसके लिए हमें altitude जो है वो यह होगी दोनों का point of intersection यहाँ पर है इस vertex से हम यह altitude इस side को draw करेंगे तो यह तीनो जो है vertex at right angle right angle पर जो vertex होगा उसमें यहाँ पर intersect होता है तो point of concurrence होता है right angle का vertex अब optus angle triangle में अगर समझो यह optus angle triangle है तो इस side को हम extend करेंगे तो हमें यहाँ से इस side को perpendicular draw कर सकता है अब समझो इस side को हमें perpendicular draw करना है तो इस side को फिर extend करो और फिर इस vertex से perpendicular draw करो यहाँ पर होगा तो यह होगी altitude यहाँ से यहाँ तक इस side के लिए और इस side के लिए होगी यहां से यहां तक और यह दोनों ट्रेंगल के बाहर जाकर यहां पे इंट्रसेक्ट होंगे, अगर इस पॉइंट से अगर इसको अल्टीटूट की बाहर इंट्रसेक्ट्ट तो पॉइंट ऑफ कॉंगर्ण्स ऑफ ऑ ऑ औ और आंक इजिंडुल ट्यैंगल का चीजडींड से का पेंडुल अपनुकूरेक्ट करन से उसे के इसके में करेंगे तो धूदा सा गोग सामय करनेंम में चिर तो घेए स्ग क्रेंग Feels होता है, वो TANGLE के अंदर ही होता है, किसी भी TANGLE में, तो इसे हों बी TANGLE में, यह MEDIANS का point of intersection, TANGLE के अंदर होता है, उसे हम कहते हैं, centroid, और उसका symbol जो होता है, वो G होता है, और इस centroid हर MEDIAN को, सबस्वेद हो यहां पर point D है, तो 2 is to 1 इस रिष्व में डिवैड होता है तो A, B, C सबोज रेटेंगल है तो A, G is to G, D A, G is to G, D यह जो रिष्व है 2 is to 1 आता है B, G is to G, E सबोज यहाँ पर E point है तो B, G is to G, E जो रिष्व होगा B, G is to G यह रिष्व होगा 2 is to 1 सबोज यह 6 है तो यहाँ पर E 3 होगा 6 is to 2, 3 2 is to 1 इसका रिष्व आएगा 6 is to 3 दोनों को 3 से डिवाड होता है 3 to the T1 तो एक जनरल हमने डिस्केशन कर लिया है प्रैक्टिसेट 4.1 क्वेशन नुमर 1 देखे इन ट्रेंगल यल यम यन यल यम यन इस टैंगल में डैश is altitude altitude क्या होती है तो side को next उसका opposite जो vertex है वहाँ से perpendicular तो LX यह जो segment है इसे हमें इसे लिखना है segment LX is altitude and dash is median median अब यहाँ पर Y जो है यहाँ से यहाँ तक और Y से यह तक हमें जो distance दिख रहा है वह equal दिख रहा है यहाँ पर तो Y जो segment है segment LY यह median होगी question number 2 है देखिए draw an acute angle triangle PQR draw all of its altitudes name the point of concurrence as O तो हमें एक triangle जो draw करना है acute angle triangle draw करना है acute angle triangle हम अभी यहाँ पर draw करेंगे जिस triangle में तीनों भी एंगल जो है वो acute angle होने चाहिए तो हमने यहाँ पर एक acute angle triangle अभी acute angle में यह जो angle है वो 90 degrees से कम होने चाहिए तो हम protector से measure करके देख सकते हैं इनको measure करना है देखिए अब यह अगर angle measure करना है तो हम एक कैसे measure करना है यहाँ का vertex यहाँ पर जो है वो match करना है और नीचे की line इस line से match करने है अब देखिए vertex जहां पर है यह नीचे का उसके कुण से side में नीचे की line है तो इस side में तो इस side का जो zero है यहाँ तो उपर की side में है तो zero यहाँ से हमें जो number है वो count करना है यहाँ जो angle आएगा वो 70 और 80 के बीच में है तो 90 degrees से कम है तो हर एक angle है से ही हमें देखना है कि 90 degrees से कम हो तो अब हमें altitude जहें हो तीनों altitude हमें ड्रा करने है तो point of conference को हमें वो जो है वो नाम देना है तो क्या करना है set square की एक side जो है और triangle की एक side यहाँ पर match करो और एक vertex दूसरे side में यहाँ पर low तो 90 degrees का यहाँ angle है इसको हमें लेना है तो क्यूंकि यहाँ पर perpendicular होगा तो यह इसको थोड़ा extend करो यह होगा परपेंडिक्लार यहाँ पर altitude अब इस side को हमें यहाँ से vertex से परपेंडिक्लार डॉक करना है तो इस vertex को यहाँ पर से गुमाओ और दोनों match करो इस तरह से फिर इन दोनों point को तब इस point से जो है वो इसे थोड़ा extend करिये अब आगे तक यहाँ तक तो यहाँ पर हमें मिलेग अभी यहाँ इस side से इसको करना है तो यहाँ पर हम कर सकते हैं ऐसे तो इतीन को जो point of intersection है उसे हमें नाम देना है तो यह होगा ABC triangle PQR है तो यहाँ पर PQR नाम लो यहाँ पर सबोज XYZ, XYZ, ABC कुछ भी हम यहाँ तीनों vertex को नाम रख सकते हैं Question No.3 is Draw an Optus Angle Tangle, Tangle TV, Draw it, Medians and Shoe it, Centroid अब हमें एक Optus Angle Tangle draw करना है तो Optus Angle में एक एंगल जो है वो, Optus Angle होना चाहिए तो हम यहाँ पर एक ट्रेंगल ड्राओ करेंगे जिसमें एक एंगल अब देखें अगर यहाँ पर ऐसे लें तो जनरल यह में समझ में जाता है कि 90 डिगरी का होगा तो उससे हमें तोड़ा ज्यादा जो है वो डिस्टंस मतलब लेना है एंगल लेना है ग्रेटर लेना है और इन दोनों पॉइंट को हमें जोइन करना है तो यह हो गया अब हमें मीडियन ड्रॉप करने है मीडियन का मतलब क्या होता है कि यस टीवी जो ट्रेंगल है उसके सभी जो साइट्स हैं उनके मिड़प्ट फैंड करना है तो टीवी का मिड़पवेंट यहां पह हुआ है मिड़प्ट फैंड करने के लिए हर साइड का हमें perpendicular bicycle draw करना है अब देखिए ये TV TV साइड का हमें perpendicular bicycle draw करना है तो आदे से ज़्यादा distance लेकर हमें दोनों साइड को दो आर्क जो है वो draw करनी है फिर जो आर्क हम draw करेंगे अब देखिए फिर इस V से vortex से भी दो आर्क draw करनी है जिससे के हमें point of intersection जहे हो आप ऐसे कर सकते हैं देखिए dotted line भी कर सकते हैं क्योंकि हमें सिर्फ ये midpoint से मतलब काम है तो यहां का जो midpoint है और ये इन दोनों को join करो vertex opposite vertex side का opposite vertex और midpoint side का तो ये हो गई median अब suppose हमें yes, T का midpoint find करना है क्या करना है तो t point तो t point से हमें आदे से ज़ाधा yes, T का आदे से ज़ाधा distance लेकर t point से हमें से दू साइड को हमें दू आर्क हो करना है फिर yes, point से South side को दू app draw करें Isn Testament से यहां हमने ड्रॉ करीं और यहां पे एक लेंड रॉक करी आर्म जो है वो डॉकरी फिर इन दोनों पर्टेक्स को जैन करिए तो हमें तो इसको इस दुनों को जैन करना है तो इन दोनों को जैन करेंगे वट्टल अब यह हुआ का चीक है इस वी का अश्य बरब्सेंट में स्पाइब करने हैं तो ऑनो करूप जो हो गए तो दोनों का intersection point जो है वो हम यहां पे लेंगे median का यहां पे होगा तो यह जो midpoint है उसी से हमें काम है यह midpoint और यह vertex इनको हमें join करना है तो यह जो point होगा देखिया भी यह भी median मेडियन और मेडियन इन सभी का जो point of intersection है वो होगा जी उसे हमें लिखना है centroid नेक्स तो नेक्स पार्ट हम नेक्स वीडियो में लेंगे तब तक के लिए नमस्कार